Hello friends, everything with Gauri में आपका स्वागत है। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आई होप आप सब ठीक होंगे। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये जो सफ़ेद मटर होती है, इसे बहुत से लोग सफ़ेद मटर बोलते हैं, बहुत से लोग इसे सफ़ेद चना बोलते हैं, आप जो भी बोलते हैं, मेरे यहाँ ये वाइट कलर की मटर बोली जाती है। इसको मैंने 500 ग्राम लिया और 500 ग्राम मटर को मैंने रात में साफ धोकर ओवरनाइट के लिए भिगो के रख दिया था। अब इसको मैं बॉयल होने के लिए रख रही हूँ और जब मैंने इसको भिगोया था तो मैंने इसमें लगभग हाफ चम्मच मीठा सोडा डाला था। अब इसको उबालती हूँ और दो या तीन सीटी आने पर मैं इसको बंद कर दूँगी, फिर आपसे मिलती हूँ। हाँ तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अपनी जो सफ़ेद वाले छोले मटर जो भी आप बोलते हैं वो ली थी, वो उबल गई है, बॉयल हो गई। इसमें हमने लगभग चार से पाँच सीटी लगाई हैं और ये इसकी तैयारी है। ये देखिए दही लिया है, ये मीठी चटनी है, ये हरा धनिया है और ये कट बारीक कटा हुआ टमाटर है, ये बारीक कटा हुआ मिर्चा है, ये नमक है, नींबू है, ये काला नमक है और ये लाल मिर्च है और ये कुछ भुना हुआ जीरा है। और ये दोनों लिए हैं हमने। इसके लिए हम लोग बिल्कुल ठेले वाले स्टाइल से चाट बना रहे हैं, तो ये ठेले वाले स्टाइल से ही हम बनाएंगे। तो चलिए एक कढ़ाई लेते हैं। कढ़ाई में लगभग एक चमचा, जिस हिसाब से आपकी मटर हो उस हिसाब से आप उसमें ऑयल डालेंगे। मैं सरसों का ऑयल यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, आप जो आ, अपना कुकिंग ऑयल यूज़ करते हो आप वो करिएगा। उसके बाद इसमें बाकी हमें कोई मसाले नहीं डालने हैं कि ये हमारा कुकिंग ऑयल जो है वो लगभग हीट, जितनी हमें हीट चाहिए थी उतना हो गया। इसमें एक पिंच हींग है और जीरा है और इस मटर को हम सिंपल फ्राई करेंगे, बाकी इसमें कुछ नहीं डालेंगे क्योंकि हमने सारी तैयारी करके रख रखी है। और अगर ये आपको ज़्यादा सूखी सूखी लग रही हो तो इसमें लगभग एक चमचा बॉईल किया हुआ पानी आप ऐड कर दीजिएगा। हाँ तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दोनों तरीके से बना के दिखा रही हूँ। ये हम ठेले वाले चाट के हिसाब से बनाएंगे दोनों में, और ये हम बनाएंगे प्लेट में। और देखिए इसी तरीके से अब सबसे पहले इसमें जाएगी अमचूर की जो हमने मीठी चटनी बनाई है वो, उसके बाद इसमें जाएगा दही, उसके बाद इसमें जाएंगे जो हमने ये महीन काट के बारीक काट के टमाटर रखा था वो, उसके बाद जाएगा इसमें नींबू का रस। अगर आप चाहें फ्रेंड्स तो इसमें आप वो भी ऐड कर सकते हैं खट्टी चटनी, लेकिन मैं खट्टी चटनी मैंने इनमें हरा धनिया और ये डाला मैंने इसमें हरा मिर्च थोड़ा। अब उसके बाद जाएंगे ये जो मैंने मसाले ले रखे हैं, ये भुना हुआ जीरा, ये लाल मिर्ची पाउडर, ये थोड़ा आप पाउडर बेस पे मत लीजिएगा, थोड़ा आप जो नहीं आती ये चिली फ्लेक्स टाइप की, इस टाइप से लीजिएगा। ये हमारा रेगुलर सॉल्ट और ये हमारा ब्लैक सॉल्ट।
इस प्रकार
और इसमें फिर हम थोड़ा सा डालेंगे अमचूर वाली चटनी जो मैंने बनाई है, और ये थोड़ा सा डाला मैंने दही।
ध्यान करते हैं। ज्ञान प्रदान करें।
देखिए फ्रेंड्स, लग रहे हैं ना कितने अच्छे, एकदम ठेले वाली स्टाइल चाट हमारी बनके तैयार है। अगर आप इसमें प्याज खाते हैं तो प्याज भी डाल सकते हैं, मूली चाहें तो डाल सकते हैं, मुझे इस टाइम मूली नहीं, आप चाहें तो इसमें प्याज और मूली भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे यहाँ मूली कोई पसंद नहीं करता है और प्याज मैं खा, हमारे यहाँ कोई खाता नहीं है, इसलिए मैंने नहीं डाला है। देखिए आप कितने यमी लग रहे हैं, एकदम लग रहा है कितने एकदम बिल्कुल ठेले वाले स्टाइल लग रही है ना हमारी चाट। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से बनाइए और इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए आप मेरा चैनल देखते रहिए। तब तक के लिए बाय, मिलती हूँ किसी और वीडियो में। बाय।